कीमतों में तेजी के चलते भारत का कपास निर्यात फरवरी में दो साल के शिखर पर पहुंचने की ओर अग्रसर है। आपको बता दें कि एशिया में प्रमुख खरीदारों के साथ चार लाख गांठों के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए गए हैं, जो 2022 के बाद से उच्चतम निर्यात स्तर है। इनमें चीन, बांग्लादेश और वियतनाम शामिल हैं। भारतीय कपास की कीमत वर्तमान में वैश्विक बाजार में सबसे अधिक प्रतिस्पर्धी है, जो खरीदारों को आकर्षित कर रही है। Cotton एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष अतुल गनात्रा के अनुसार इससे निर्यात में वृद्धि हुई है। अनुमान बताते हैं कि भारत 2023 से 24 विपणन वर्ष के दौरान लगभग 2 मिलियन गांठ निर्यात कर सकता है, जो पहले की 1.4 मिलियन गांठ की अपेक्षा से अधिक है। कुछ व्यापारियों को भारतीय कपास की कीमतें विदेशी बाजारों में दूसरे देशों की तुलना में सस्ती होने के कारण निर्यात 2.5 मिलियन गांठ तक पहुंचने का भी अनुमान है। भारतीय कपास को दुनिया के प्रमुख निर्यातकों संयुक्त राज्य अमेरिका और ब्राजील से सप्लाई की तुलना में लागत लाभ प्राप्त है। इस लाभ का श्रेय आयात करने वाले देशों के साथ भारत की निकटता के कारण कम कीमतों और माल ढुलाई लागत को दिया जाता है। मजबूत मांग और बढ़ी हुई निर्यात संभावनाओं के बावजूद स्थानीय उत्पादन में अनुमानित कमी के कारण अधिशेष में कमी से भारत का निर्यात सीमित होने की संभावना है। Cotton एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अनुमान के अनुसार भारत में कपास का उत्पादन 2023 से 24 सीजन में 7.7 परसेंट घटने का अनुमान है, जो 2007 से 08 के बाद से सबसे निचले स्तर पर पहुंच जाएगा। भारतीय कपास के वैश्विक बाजार में सबसे अधिक लागत प्रभावी विकल्प के रूप में उभरने के साथ निर्यात के आंकड़े शुरुआती अनुमानों को पार कर संभावित रूप से 2.5 मिलियन गांठ तक पहुंचने की उम्मीद है। हालांकि स्थानीय उत्पादन में गिरावट पर चिंताएं मंडरा रही हैं, जिसमें 7.7 परसेंट की गिरावट का अनुमान है, जो निर्यात क्षमता को सीमित कर सकता है। बहरहाल भारतीय कपास की कीमतें विदेशों में दूसरे प्रतिस्पर्धी देशों से कम है, जिसके चलते निर्यात में तेजी बनी हुई है। Bureau report, Market Times TV. Bureau report, Market Times TV.